सर्दी, गर्मी, खिजा, बहार, जीत, हार, no ball, white ball, Nawaz, match winner. क्या बोले बंदा यार मतलब आठ विकेटें आपने गिरा दी, बीस रन चाहिए। बहुत अच्छी कैप्टनसी की, जहाँ पे कैप्टनसी बाबर ने अच्छी की, वहाँ तारीफ़ भी करनी चाहिए। लेकिन अब आखिर में फास्ट बॉलर्स के ओवर्स ख़त्म हो गए थे, वो बाबर अगर पहले ना कराते तो कहते कि पहले बचा के क्यों रखे एंड में, जब उन्होंने पहले करा दिए तो एक विकेट ना निकल सकी। और मोहम्मद Nawaz legend, जिन्होंने वर्ल्ड कप में पूरी दो विकेटें ली हैं, बॉलिंग कराने आए हैं, पहली गेंद वाइट की है, उन्होंने पाँच रन चाहिए थे, दूसरी गेंद भी वाइट की थी, बैट उन्होंने टच किया महाराज ने और वो महाराजा बन गए, चौका हो गया। मतलब पहले आपने मेलबर्न में एक ओवर में सोलह रन खाए जो विराट कोहली ने मैच जितवाया था, फिर यहाँ पर आके आपने जो है ना महाराज से पाँच रन खा लिए, वो भी एक गेंद के ऊपर, और Pakistan को जीता जिताया मैच जो है वो हरवा दिया। और अब Pakistan को सिर्फ बस ये दुआओं की ज़रूरत है और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है Pakistan को। तीन मैच रह गए हमारे, छः मैच है, मुसलसल चौथा मैच हम हार गए, दो मैचेस में जो है वो सिर्फ कामयाबी मिली नीदरलैंड और श्रीलंका के खिलाफ। चारों बड़े मैच Pakistan की टीम हार गई। अब आपका मुकाबला बांग्लादेश से है, वो शायद आप जीत जाओ, फिर इंग्लैंड न्यूजीलैंड से मुकाबला है। अब कम अज कम कम अज कम सर्दी गर्मी खिजा, जैसे मैंने पहले बताया, Qudrat ka nizam पे डिपेंड करने के लिए भी आपको तीन में से तीन मैच जीतना पड़ेंगे, तब जाके आपके दस पॉइंट्स होंगे। और फिर वही अगर मगर शुरू होगी, ये हार जाए वो जीत जाए, और ये पहले पच्चीस रन पे आउट हो जाए, वो चालीस ओवर में चेस कर ले, वो सैंतीस ओवर में ऑल आउट हो जाए, कश्मीर आज़ाद हो जाए, ये हो पता नहीं क्या क्या हो जाए, फिर जाके आपका कोई चांस बनेगा, जो कि हर वर्ल्ड कप में यही होता है आपके साथ। अब Pakistan का आज साउथ अफ्रीका की जीत के बाद सफ़र मेरे मुताबिक तो ख़त्म हो गया है, क्योंकि जब आपकी टीम में Nawaz जैसे legend बॉलर होंगे जिन्होंने पूरा पूरा मैच बना बनाया, मैं कहूँगा गड़वा दिया, बढ़ गया मैच, उसके बाद फिर आप क्या उम्मीद रखेंगे। और कमाल है भाई मैनेजमेंट, आपको सलाम है और इक्कीस तोपों की सलामी है आपको कि आप इस legend को बार बार खिलाए जा रहे हैं, खिलाए जा रहे हैं, खिलाए जा रहे हैं। पता नहीं आपने क्या देखा इसके अंदर, या इसने कुछ देख लिया आपके अंदर जो आपके पास कोई कमजोरी है जो खिलाए जा रहे हैं इसको। World Cup is over for Pakistan. अब हमें मेरिकल का इंतज़ार करना होगा, Qudrat ka nizam का इंतज़ार करना होगा, दुआएं करनी होगी, मुसल्ले बिछाने होंगे, दो रकात नमाज पढ़नी होगी, और बच्चों से दुआ कराएं, बड़ों से दुआ कराएं, बूढ़ों से दुआ कराएं, जवान से दुआ कराएं, तब जाके ही कोई मामला हो सकता है, वरना ये वर्ल्ड कप में Pakistan का सफ़र जो है वो ख़त्म हो गया है। सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट मिल गया आपको, साठ लाख रुपए सैलरी हो गई आपकी, सब कुछ हो गया। वर्ल्ड कप से पहले जो आपके मुतालबात थे पूरे हो गए, लेकिन जो हमारे मुतालबात थे, जो Pakistan की टीम को वर्ल्ड कप में कामयाबी थी, वो आपने पूरा नहीं किया। और भाई आज दोपहर में खबर चल रही है कि ब-, बाबर आजम का फ़ोन नहीं उठा रहे जी ज़का अशरफ, और ये गलत बात है, पाँच महीने से सैलरी नहीं मिली।
भाई इस परफॉर्मेंस पे आप मुझे भी फ़ोन करोगे ना, मैं भी नहीं उठाऊंगा आपका फ़ोन। क्यों उठाएंगे वो आपका फ़ोन? मतलब परफॉर्मेंस तो दो। वर्ल्ड कप से पहले उन्होंने आपकी सारी उम्मीदें, सारी जो डिमांड्स थी उसको पूरा किया, तो अब आप भी डिमांड्स को पूरी करो, आप भी परफॉर्म करो। और सलाम है भाई हारिस रऊफ आपको भी, क्या आप विकटें लेते हो यार पीएसएल में। Pakistan में आके आपको जो है ना पता नहीं Pakistan की टीम में क्या हो जाता है। पूरे वर्ल्ड कप में जो आपकी वजह से Pakistan की टीम जो है ना मैचेस हारी है, इतने रन्स आपको पड़े, मतलब आज भी यार तुम मार्कस जेंसन से छक्का खा रहे हो यार, मतलब क्या बोलेगा बंदा, कोई अल्फाज ही नहीं बचते। शाहीन शाह अफरीदी ने अच्छी बॉलिंग की, सारा आपने उसके जो है ना पानी फेर दिया। मतलब अब इकतीस अक्टूबर का इंतज़ार है, हम जीत जाएंगे बांग्लादेश से, मुझे पता है। फिर जो है वो अगर मगर शुरू हो जाएंगे, फिर ये सब कुछ शुरू हो जाएगा। लेकिन भाई World Cup is over for Pakistan इस टीम के। और मुझे बताए semi final में चले भी गए, क्या करेंगे आप? मतलब क्या क्या उखाड़ लेंगे वहाँ जाके आप? ये मर मर के हम दो मैच जीते हैं, तीसरा जीतने वाले थे, आपके legend बॉलर ने हरवा दिया। वर्ल्ड कप के semi final में ज़ाहिर है या तो आपको इंडिया मिलेगा, या न्यूजीलैंड मिलेगा, या ऑस्ट्रेलिया मिलेगा, या साउथ अफ्रीका मिलेगा। भाई बार बार साउथ अफ्रीका ये लिहाज थोड़ी करेगा आपका, जो आज लिहाज कर दिया उन्होंने। वो तो शुक्र करो क्लासन आउट हो गया, मोहम्मद वसीम जूनियर को आपने खिला लिया, अच्छी बॉलिंग कर ली, वो तो फेंटा लगा देता। वो तो ये सैंतीस ओवर अड़तीस ओवर में चेस करने वाला टोटल था जो हमने क्लासन को आउट करने के बाद अड़तालीस सैंतालीस ओवर तक खींच दिया। तो मेरा ख्याल है कि अब Pakistan को उम्मीदें छोड़ देनी चाहिए, फैंस को उम्मीदें छोड़ देनी चाहिए, क्योंकि इस टीम से अगर आप उम्मीद लगा के semi final में पहुंच भी गए तो वहां हार जाएंगे। That's it.